नमस्ते, स्वागत है आप लोगों का। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं applet level two. Level one में हमने पढ़ा था कि भाई applet के कौन कौन से लाइफ साइकिल मेथड्स हैं। स्टार्ट, स्टॉप, उससे पहले इनिट आता है सबसे पहले, फिर डिलीट, है ना। तो ये सब मेथड आते हैं। अब इस ये मेथड आते हैं, उसको रन करने के दो तरीके थे, applet व्यूअर या html file, ठीक है ना। तो आज हम उसके कोड देखेंगे, एग्जाम्पल्स देखेंगे कि भाई वो रन होके कैसा दिखता है और उसको कैसे रन करते हैं जब हमारे पास कोड है, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका एक ऐसा एग्जांपल देखते हैं जिसमें हम html file के द्वारा उस applet को यूज़ करेंगे। अब वो कैसे यूज़ करेंगे, आप जैसे नॉर्मल Java प्रोग्राम लिखते हैं वैसे ही आप अपना नॉर्मल प्रोग्राम लिखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। वैसे ही आपने क्रिएट किया उसको, उसको कंपाइल किया। अब एक applet का एक कोड होता है उसको रन करने वाला, ठीक है ना, वो आप html file में लिखोगे, Java फाइल में ना लिख के एक html file बनाओगे और उसमें लिखोगे, ठीक है ना। फिर उस html file को जैसे ही आप क्लिक करोगे, आपका applet आपको आपके ब्राउज़र में दिखेगा, क्योंकि वो html file क्या करेगा, वो ब्राउज़र खुलेगा, उसमें आपको आपकी applet Code, जो भी आपने लॉजिक लगाया होगा, जो भी आप डिस्प्ले कराना चाह रहे हो, वो आपको दिख जाएगा। तो आइए देखते हैं इसका एग्जाम्पल। मैंने यहाँ पे एक क्लास बनाई है जिसका नाम है फर्स्ट डॉट Java से सेव किया मैंने, ठीक है। तो इसमें मैंने क्या किया, applet वाला सब पैकेज पूरा इंपोर्ट कर लिया, भाई उसकी सारी क्लासेस आ गई, awt वाला पूरा कर लिया। फिर मैंने दिखाया है public class first extends applet, मैंने applet क्लास को एक्सटेंड कर लिया, उसकी फंक्शनैलिटीज़ को अपने अंदर ले आया। फिर मैंने लिखा पब्लिक वॉइड पेंट, और उसके अंदर मैंने देखिए क्या लिखा है, g dot draw string, draw string, फिर उसमें लिखा है वेलकम 150 कॉमा 150। अब ये क्या है, ठीक है। तो ड्रॉ स्ट्रिंग क्या करता है, आपके स्क्रीन पे आपका जो applet जो बन के आएगा उसमें स्ट्रिंग लिख देगा। जो भी आपने यहाँ पे पास किया, जैसे आपने वेलकम पास किया ना, तो वहाँ पे वेलकम दिखेगा। अभी 150 कॉमा 150 क्या है, ये x, x axis comma y axis है कि भाई हमें उसका कोऑर्डिनेट देना पड़ेगा ना कि कहाँ से स्टार्ट हो। तो 150 कॉमा 150 जो पॉइंट होगा, एक्स कॉमा वाई वाला जो पॉइंट होगा, वहाँ पे वेलकम दिखेगा आपको, ठीक है। फिर देखिए एक अलग से html file बनाई है my applet dot H T M L नाम से, और उसमें देखिए क्या कोड लिखा है। html जैसे लिखते हैं, html के टैग्स जैसे लगाते हैं वैसे ही लगाया है। html body, फिर applet code is equal to, ये वाली जो Java फाइल है ये कंपाइल हो गई, तो क्लास फाइल बन गई। तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट डॉट क्लास पास किया और विथ और हाइट पास किया कि भाई जो मेरा अब ब्राउज़र खुलेगा, जो भी मेरा applet खुलेगा, उसका मैं कितना विथ और हाइट रखना चाह रहा हूँ, वो मैंने यहाँ पे पास कर दिया। फिर मैंने applet का टैग को टैग क्लोज किया, बॉडी का टैग क्लोज किया, html का टैग क्लोज किया, ठीक है ना। तो ये तो अगर आप html नहीं भी जानते तो कोई बात नहीं, आप बस इतना ध्यान रखो, ठीक है ना, इतने से हो जाएगा काम। फिर अब इसमें देखिए नोट में मैंने क्या लिखा है कि भाई क्लास पब्लिक क्यों रखी है, क्योंकि इसका ऑब्जेक्ट जो है Java क्रिएट कर रहा है, Java plugin software create कर रहा है स्पेसिफिकली कहें तो, ठीक है ना। तो ये तो ब्राउज़र पे डिपेंड कर रहा है, ये कहाँ पे ब्राउज़र पे रिसाइड कर रहा है, इसलिए आपको पब्लिक बनाना पड़ेगा इस क्लास को। ये जो मैंने फर्स्ट क्लास को पब्लिक माना है। तो अब इसका आउटपुट देखते हैं इस कोड का। जब आप html file को, ये जो html file बनी है इसको आप डबल क्लिक करोगे तो क्या आउटपुट दिखेगा आपको, ये आउटपुट दिखेगा। देखिए 150 कॉमा 150 कोऑर्डिनेट पे वेलकम लिख के आ गया। तो ये है आपका आउटपुट। जो आपने एक स्ट्रिंग लिखनी चाहिए वेलकम नाम से, ड्रॉ स्ट्रिंग से एक स्ट्रिंग आई और उस स्ट्रिंग में आपने वेलकम पास किया था तो देखिए आ गया। ये है एक तरीका HTML के थ्रू चलाने का। अब हम देखते हैं कि भैया मुझे applet व्यूअर टूल में चलाना है तो मैं कैसे चलाऊंगा, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, एक applet क्रिएट करूँगा और उस applet में ही, उस java फाइल में ही एक applet टैग बना लूँगा, ठीक है ना, जिसको मैं कमेंट्स में लिखूँगा और कंपाइल कर दूंगा। उसके बाद मैं उसे रन कैसे करूँगा, applet व्यूअर फिर क्लास नेम डॉट जावा, और मेरा applet व्यूअर टूल खुल जाएगा। उसमें जो भी आपने लिख रखा होगा लॉजिक आपको स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाएगा, आपका एक applet दिखने लगेगा, ठीक है। अब इस केस में आपको html file अलग से नहीं ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि आप applet व्यूअर टूल यूज़ कर रहे हो, ना कि एक वेब ब्राउज़र, ठीक है। तो देखते हैं, यहाँ पे मैंने क्लास फाइल बनाई, ठीक है, फर्स्ट डॉट जावा नाम से सेव किया है। फिर मैंने वही किया भाई applet डॉट applet, फिर यहाँ पे A W T dot graphics, उसके बाद मैंने first extends applet, applet class को एक्सटेंड कर लिया। उसके बाद मैंने पेंट मेथड किया, पेंट मेथड में मैंने क्या पास करता हूँ, graphics जी, graphics class है मेरी, जी उसका एक रेफरेंस है, ठीक है ना। और फिर उसके अंदर मैं जो भी करना चाह रहा हूँ मैं फिर से वही कर रहा हूँ, जी डॉट ड्रॉ स्ट्रिंग, और उसमें मैंने पास किया welcome to applet one fifty comma one fifty. अब ये देखिए जहाँ पे मेरे क्लास ख़त्म हो रही है, ठीक है ना, ब्रेसेस बंद हो रहे हैं, ब्रैकेट्स बंद हो रहे हैं, उसके बाद ही मैंने कमेंट्स में लिखा है applet code is equal to first dot class with equal to three hundred, height equal to three hundred, और फिर applet वाले टैग को क्लोज कर दिया, ठीक है ना। तो अब जो मैंने वहाँ पे HTML में लिखा था वही सेम टैग मैंने अपने प्रोग्राम एंड होने के बाद कमेंट्स में लिख दिया, ठीक है ना। अब इसको एग्जीक्यूट कैसे करना है इस प्रोग्राम को, सिंपल जैसे आप कंपाइल करते हो वैसे ही कंपाइल किया आपने, Java C first dot Java compile हो गया, कोई दिक्कत नहीं आई। अगर कोई सिंटेक्स एरर या लॉजिकल एरर नहीं है तो ये कंपाइल हो गया। उसके बाद अब इसको रन करना है आपको। तो रन करने के लिए आप इसको कैसे रन करोगे, applet व्यूअर लिखोगे, फिर स्पेस और फिर क्लास नेम डॉट जावा। सिर्फ जावा फर्स्ट डॉट जावा लिखते तो आपका अगर कोई Application होता तो वो रन होता, क्योंकि ये applet है और आप applet व्यूअर में चला रहे हैं, इसीलिए आप इसमें लिखेंगे applet viewer first dot Java. ये करते ही आपका एक applet व्यूअर टूल खुल जाएगा जिसमें आपको आपका बनाया हुआ applet दिखने लगेगा, जो कि कुछ वैसा ही दिखेगा जैसा पिछले वाले में आउटपुट आप देखे थे, ठीक है ना। उसमें इस बार क्या लिखा होगा, वेलकम टू applet. अब हम देखते हैं कि भाई अगर हमें graphics डिस्प्ले करने हैं, अभी तो सिर्फ मैंने स्ट्रिंग लिखना सिखाया ना कि भाई आपको अपने applet में एक स्ट्रिंग लिखनी है, एक स्ट्रिंग दिखानी है, कोई भी स्ट्रिंग, कोई भी सेंटेंस, वर्ड, कैरेक्टर, तो आप ऐसे करोगे। अगर अब आपको ग्राफिकली चीज़ें दिखानी है, graphics दिखाना है, तो कैसे दिखाएंगे, आइए देखते हैं। ठीक है, तो कॉमनली यूज मेथड्स देखते हैं जो सबसे ज़्यादा ग्राफिक क्लास के यूज़ होते हैं, ठीक है ना। जैसे कि abstract void draw string, draw string मैंने अभी आपको बताया था कोई स्ट्रिंग ड्रॉ करने के लिए। वैसे ही एक है ड्रॉ रेक्ट, नाम ही कह रहा है रेक्ट, रेक्टेंगुलर ड्रॉ करने के लिए। तो इसमें आप उसका X Y, X Y axis दे दी, उसके बाद आप उसकी हाइट और विथ भी दोगे साथ साथ यहाँ पे, ठीक है। वॉइड फिल रेक्ट की बात करें, अब आपने रेक्टेंगुलर बना लिया था, अब उसमें फिल भी तो करोगे ना कुछ ना कुछ, कुछ कलर या कुछ, तो उसके लिए आप ये वाला मेथड यूज़ कर लेते हो। इसमें भी आपको एक्स वाई और हाइट विड्थ देनी पड़ती है। फिर ड्रॉ ओवल, एक ओवल शेप बनाने के लिए। फिर फिल ओवल, उस ओवल को फिल करने के लिए। उसी तरह ड्रॉ लाइन, एक लाइन बनाने के लिए, उसमें आपने तीन दो कोऑर्डिनेट दिए, एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू, कहाँ से स्टार्ट करना है कहाँ पे एंड होना है, दोनों के कोऑर्डिनेट देने पड़ेंगे ना। फिर अब आपको कोई इमेज बनानी है अगर, ठीक है, अगर आपको कोई इमेज बनानी है तो आप क्या करोगे, इमेज I am जी, यानी कि जो इमेज फाइल है आपकी, जो रिसोर्स फाइल है, जो इमेज आप डिस्प्ले कराना चाह रहे हो वो इमेज का ऑब्जेक्ट, फिर इंटेक्स इंट वाई, जो भी कोऑर्डिनेट से स्टार्ट करोगे। फिर है कि भाई इमेज ऑब्जर्वर ऑब्जर्वर, ये इमेज ऑब्जर्वर एक क्लास होती है, उसका भी रेफरेंस आप यहाँ पे यूज़ करोगे। फिर वैसे ये वॉइड ड्रॉ आर्क, आपने एक आर्क बनाई, आपने उस आर्क को फिल किया फिल आर्क से। अब है यहाँ पे सेट कलर और सेट फंट। सेट कलर से क्या होगा, आप अपना खुद का एक कलर डाल सकते हो, आपको रेड करना है, ब्लू करना है, ग्रीन करना है, ठीक है ना। बाय डिफ़ॉल्ट वाइट रहता है पूरा बैकग्राउंड, आपको कहीं पे ग्रीन करना है, कहीं पे ब्लू करना है, कहीं पे रेड करना है, तो वो आप कहाँ से करोगे, वो आप यहाँ से करोगे सेट कलर से, ठीक है। और फिर अगर हम बात करें कि आपको फंट चेंज करना है, आपने जो स्ट्रिंग लिखी थी अब वो नॉर्मल फंट में आया था, अब आपको अपने मनचाहा फंट चाहिए, ठीक है ना, बोल्ड चाहिए, टैलिक चाहिए, तो ये सब यहाँ से आता है सेट फंट से, ठीक है। अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। इसके एग्जाम्पल में देखिए, applet क्लास को मैंने इंपोर्ट किया, awt को भी किया। क्यों awt को क्यों कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि मुझे graphics यूज़ करना है, ठीक है। फिर मैंने एक ग्राफिक डेमो नाम की एक क्लास बनाई जो कि applet क्लास को एक्सटेंड कर रही है। उसके बाद मैंने वॉइड पेंट मेथड कॉल किया जिसमें graphics जी का रेफरेंस आया। उसके बाद देखिए सेट कलर, कलर डॉट रेड, ठीक है।
मैंने यहाँ पे रेड कलर सेट कर दिया। उसके बाद मैंने लिखा draw string welcome fifty fifty, X comma Y पे मैंने फिफ्टी फिफ्टी यानी कि फिफ्टी कॉमा फिफ्टी पॉइंट पे वेलकम लिख जाएगा। फिर मैंने लिखा है ड्रॉ लाइन और सारे उसके कोऑर्डिनेट्स दे दिए, एक लाइन बन जाएगी। फिर मैंने draw rect, fill rect, draw oval, set colour, उसका उसका कलर सेट किया। अब यहाँ पे उस चीज़ का कलर सेट हो गया, ठीक है। फिर है fill oval, draw arc, fill arc. तो ये सब जो मैंने मेथड्स कॉल किए, ये मैं अलग अलग शेप्स बनाना चाह रहा हूँ, ठीक है ना। उसके बाद मैंने क्या किया, इसी में एंड में एक applet टैग यहाँ पे डाल दिया कमेंट्स के अंदर। इसका मतलब मैं इसको कहाँ पे व्यू करूँगा, applet व्यूअर टूल में। तो देखिए इसका आउटपुट कुछ ऐसा दिख रहा है कि भाई ये आर्क आपको दिखा, ये लाइन, ये यहाँ पे आपको ओवल दिख रहा है, ये फिल ओवल हुआ, फिर यहाँ पे फिल रेक्टेंगल हुआ, ठीक है। यहाँ पे ये स्ट्रिंग आई वेलकम, और ये रेड कलर में आई क्योंकि पहले ही मैंने इसका कलर रेड सेट कर दिया था, ये जो यहाँ पे सेट किया था। इसलिए इसके बाद जब आपने वेलकम प्रिंट हुआ, वेलकम दिखा आपको स्क्रीन पे, आपके applet पे, वो रेड कलर में आया क्योंकि यहाँ पे रेड कलर स्पेसिफाई कर दिया था। तो ये तरीके हैं कि भाई ये सब मेथड्स हैं, ये दिखाने के लिए था कि आप अपना खुद के शेप बना सकते हो। आपने रेक्टेंगल बनाया, ओवल बनाया, उनको खाली रखा या उनमें कलर भर दिया, आर्क बनाई, लाइन बनाई, स्ट्रिंग बनाई, जो चाहे आप वो डिस्प्ले कर सकते हो। तो ये तरीका था graphics यूज़ करने का। अब हम इसका एक और एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है कि भाई awt है, applet फिर से वही, फिर ड्रॉ एग्जाम्पल एक्सटेंड्स applet. अब इसमें मैंने क्या किया है, फंट नाम का एक वेरिएबल लिया है, कलर नाम के दो तीन ले लिए हैं, रेड कलर, वियर्ड कलर और बीजी कलर। उसके बाद इनिट में मैंने क्या किया, इनिशियलाइज करना है क्योंकि मुझे, ठीक है। तो इनिट में क्या किया मैंने, बिग फंट में is equal to new font Arial comma font dot bold sixty, मैंने मतलब इनिशियलाइज कर दिया कि अब जो भी फंट यूज़ होगा वो मेरा बोल्ड होगा, सिक्सटीन उसका साइज़ होगा और टाइप क्या होगा, एरियल होगा, ठीक है। मैंने कलर भी सेट कर दिया, मैंने वियर्ड कलर भी सेट कर दिया, background colour भी सेट कर दिया, ठीक है। मैंने सब कुछ इनिशियलाइज कर दिया कि जब अब applet का इनिशियल पैरामीटर यहाँ पे सारे सेट हो गए कि फंट क्या होगा, कलर क्या होगा, background colour क्या होगा, ये सेट कर दिया। अब उसके बाद मैंने स्टॉप में क्या लिखा है, स्टॉप में मैंने कुछ भी नहीं लिखा, जब बंद होगा तो भाई बंद होगा और कुछ नहीं, ठीक है। फिर मैंने पेंट graphics जी ये वाला मेथड कॉल किया। इस मेथड में मैंने कई सारी चीज़ें बनानी चाहिए कि भाई मैंने फंट कौन सा डाला जो कि मैंने इनिशियलाइज़ किया था। फिर मैंने ड्रॉ स्ट्रिंग में डाला शेप्स एंड कलर्स, उसकी कोऑर्डिनेट्स दे दिए एट्टी कॉमा ट्वेंटी। उसके बाद मैंने उसका सेट कलर किया, फिर रेक्टेंगुलर, उसको फिल किया, फिर उसका कलर, फिर आर्क, और ऐसे करके कई सारे मेथड्स मैंने कॉल कर दिया और उन सबके कलर सेट कर दिए। तो उसका तो आउटपुट मैंने यहाँ पे दिखाया नहीं है। तो मैं चाहूँगा इस, इस कोड को आप अपने कंप्यूटर्स पे चला के देखिए, अपने लैपटॉप्स पे चला के देखिए, तो आपको दिखेगा कि क्या पेंट होके आ रहा है, कैसा आ रहा है हमारा applet, कि कहाँ पे क्या क्या इनिशलाइज हुआ था, फिर हमने किस तरह से पेंट में डाल के अलग अलग शेप्स लाए, उन शेप्स में कैसे कलर फिल हुआ, उनके कुछ कुछ में फिल नहीं किया, सिर्फ आउटलाइन ही थे, है ना, तो वो कैसे हो रहा है वो आप देखिए, ठीक है। तो इसमें ये सब मेथड्स हैं जो मैंने आपको पहले ही बताए थे, draw rect, fill rect, draw oval, fill oval, ये सब बस मेथड आपको कॉल करने हैं, कोऑर्डिनेट्स पास करने हैं, और आपका वो जो भी शेप है, जो भी ड्राइंग है, वो आपको आपके applet में दिख जाएगा। यहाँ पे इनिशियलाइज कर दिया था मैंने, आपको फंड यूज़ करना सिखा दिया कि भाई आपको अपना खुद का ही फंड कैसे डालना है, उसकी साइज़ कैसे डालनी है, कलर कैसे यूज़ करना है, सेट कलर, ठीक है, background colour आप ऐसे डालते हो, सेट बैकग्राउंड, और उसमें आपने कलर वाला वो वाला मेथड या कलर वाली वाली क्लास कॉल कर दी, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा applet ख़त्म होता है। अब आगे हम और चीज़ें पढ़ेंगे और एडवांस चीज़ें पढ़ेंगे, applet से अच्छी चीज़ें, applet से आसान तरीके, ठीक है ना, कैसे आप खुद का फॉर्म वॉर्म बनाओगे, तो applet में तो आप बना ही लोगे, अब आप applet से भी आसान तरीके अब हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है, तो वो आगे के लेसन्स में आएगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।